बीस थंभ रंग पांच के आगू अर्श द्वार, दस बाएं दस दाहिने, कर रोशन नूर झलकार, कर रोशन नूर झलकार। श्री कुलजन स्वरूप की ये सुंदर चौपाई हमारा ध्यान खींच रही है श्री रंग महल के धाम दरवाजे की ओर। श्री रंग महल के धाम दरवाजे के सन्मुख दो मंदिर का लंबा चौड़ा चौक, जिनकी ऊंचाई 204 हाथ ऊंची आई है। दो मंदिर के लंबे चौड़े चौक का विस्तार से वर्णन पूर्व के वीडियो में हो चुका है, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और इन चौक के दाएं बाएं चार मंदिर के लंबे चबूतरे, इन चबूतरों पर पांच रंग के बीस थंभ आए हैं, जिनमें दस थंभ बाईं तरफ, दस थंभ दाहिनी तरफ हैं। हीरा, मानिक, पुखराज, पांच और नीलवी, जिनमें हीरा का थंभ इनकी एक ही भूमि में दो भूमि समाई हुई है और मानिक, पुखराज, पांच और नीलवी के थंभ भूम दर भूम दो भूमि ले रहे हैं। तो आइए दो मंदिर की चौक की उन नूरी शोभा को निहारते हुए, तले अति सुंदर गिलम, ऊपर सुंदर चंद्रमा, चारों कोनों में हीरा के सुंदर थंभ और सीढ़ियों पर सुंदर बड़ी मेहराब और धाम दरवाजे के ऊपर भी सुंदर अक्षी मेहराब, धाम दरवाजे की सोनी शोभा। प्रथम भूमिका में नूरी दर्पण रंग का विशाल दरवाजा, धाम दरवाजे की दूसरी भूमि में एक झरोखा, छह जाली द्वार, दो दरवाजे। और अब नजर करते हैं इन चार मंदिर के चबूतरे की ओर। तो हम अपना मुख करते हैं दाहिनी ओर। तो यहाँ हम देखेंगे कि हीरा के थंभ जिनकी एक ही भूमि में दो भूमि समाई हैं, इन चबूतरे और चबूतरे की दूसरी भूमि झरोखे को संपूर्णता प्रदान करने के लिए ये मेहर करके सुंदर मेहराबों की शोभा देते हुए इन चबूतरे की, इन झरोखे को सुंदर संपूर्णता प्रदान करते हुए।
तो हीरा के थंभों पर सुंदर मेहराब, लाल मानिक के फूल, सुंदर नकाशी हीरा के इन मेहराबों में। और तले नजर जाती है तो एक सीढ़ी ऊपर इन चबूतरे पर जाने के लिए सुंदर मार्ग और दाएँ बाएँ पिचहत्तर पिचहत्तर हाथ की जगह में कठेड़ा और पचास हाथ की जगह में ऊपर जाने का मार्ग। कठेड़ों की शोभा हीरा के थंभों से झिलमिलाती हुई, अनेक नगों का फूलों का चित्रामन और इस प्रकार से शोभायमान की यहाँ सुंदर द्वार बनता हुआ। तो यहाँ से एक सीढ़ी चढ़कर चार मंदिर के लंबे और दो मंदिर के चौड़े चबूतरे पर खुद को पाया। हमारे कदमों तले अति सुंदर पश्चिमी गिलम, बेशुमार फूलों बेलियों की नक्काशी से सुसज्जित गिलम पर जहाँ भी नजर जाती है, फूल खिलते हुए, सुगंधी बिखेरते हुए, गिलम कोमल होती हुई। अब चबूतरे की पूर्व किनार की शोभा को देखते हैं। यहाँ पर हीरा का थम, हीरा का वही थम जो हमने दो मंदिर के लंबे चौड़े चौक में देखा कि जो दो भूम तक सीधा जाता है, जिसकी एक ही भूम में दो भूमें समाई हैं। हीरा, मानिक, पुखराज, पांच और नीलवी। यहाँ दो दो रंगों की सुंदर मेहराबें बनती हुई। हीरा, मानिक, मानिक पुखराज, पुखराज पांच, पांच और नीलवी। सुंदर नूरी शोभा, हीरा का अति सुंदर थम, माणिक का सुंदर थम, आमने सामने थंभों की सुंदर झलकार, उन थंभों के चित्रामन में आए फूल एक दूजे की झलकार से झिलमिलाते हुए, माणिक के फूलों पर हीरा की झलकार, हीरा के फूलों पर माणिक के थम की झलकार, दो थंभों के बीच की सुंदर शोभा और भी सुंदर दिखाई देती हुई। ये थम तैयालीस हाथ सीधा ऊपर जा रहे हैं। थम की ऊंचाई चौवालीस हाथ है, पर एक हाथ की जगह चबूतरे ने दबा ली है। ऊपर चौवालीस की मेहराब सुंदर नक्काशी से सुसज्जित और उसके ऊपर सोलह हाथ की जगह में चित्रकारी। चित्रकारी आनी थी बारह हाथ की जगह में, परंतु इन चबूतरे की जो दूसरी भूमिका है झरोखा, इन स्थान को दूसरी भूमि से तीन सीढ़ी ऊपर शोभायमान होना है। और ऊपर नजर करते हैं तो दोनों चबूतरों और मध्य चौक पर जो एक ये शोभा आ रही है, जो एक छत आ रही है, यही तीजी भूमि की परशाल है जो तीसरी भूमिका से तीन सीढ़ी ऊपर है। तो तीन हाथ की जगह तो ये हुई, क्योंकि हमने अब इन झरोखे को, तीजी भूमि की परशाल को ऊपरा ऊपर ये शोभा मंदिरों से तीन सीढ़ी ऊपर उठनी है। तो तीन हाथ तो ये बड़े और एक हाथ की शोभा हमने देखी थी कि संपूर्ण प्रथम भूमिका पर छह छह हजार मंदिरों की दो हारे, हवेलियां, मध्य नव चौक पर जो एक छत आ जाती है, तभी छज्जा निकलता है, उस छज्जे से एक सीढ़ी ऊपर दूसरी भूमि की शोभा आती है। तो जब हम इन दो मंदिर के लंबे चौड़े चौक में हैं तो दूसरी भूमि 101 हाथ ऊंचाई पर है। तो इस तरह से वो चार हाथ का हिसाब संपूर्ण होता है। यहाँ से हम जब चबूतरे पर हैं तो दूसरी भूमि 100 हाथ की ऊंचाई पे है, क्योंकि हम क्योंकि हम इन दो मंदिर के लंबे चौड़े चौक से एक सीढ़ी ऊपर है। तो इस प्रकार से 16 हाथ की चित्रकारी हुई। ये शोभा हुई पूरब दिशा की। सुंदर थम, मेहराबे, लाल मानिक के फूल, ऊपर 16 हाथ की जगह में सुंदर नक्काशी। अब इन चबूतरे की उत्तर दिशा की शोभा को निरखते हैं। तो हम शोभा देखेंगे चबूतरे की उत्तर दिशा में नीलवी की एक सौ चौंतीस हाथ की मेहराब, क्योंकि आगे की जगह बुर्ज ने घेर ली है। इन शोभा को विस्तार से देखने के लिए हम चबूतरे के भीतरी तरफ देखते हैं, चबूतरे के पश्चिम तरफ। यहाँ चार मंदिर लगते हुए दस मंदिर के हांस के धाम दरवाजे के दाएं बाएं जो चार चार मंदिर आ रहे हैं, ये पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो यहाँ हम देखेंगे धाम दरवाजे के इन विशेष हांस के बुर्ज की शोभा, जिनमें आधा बुर्ज तो इन दस मंदिर के हांस में और आधा बुर्ज पच्चीस मंदिर का हांस है उन मंदिर से लिया गया। तैंतीस हाथ की जगह इन मंदिर से, तैंतीस हाथ की जगह इन मंदिर से, इनके सन्मुख ये अपना छियासठ हाथ का लंबा चौड़ा बुर्ज हुआ।
इन शोभा को यहाँ से देखते हैं। यहाँ पर दक्षिण तरफ के चबूतरे की शोभा दिखला रखी है। ठीक इसी प्रकार से उत्तर तरफ के भी चबूतरे की शोभा है। ये देखेंगे धाम दरवाजे से ये तीसरा मंदिर, ये जो चौथा मंदिर है, जैसे एक बड़ी मेहराब, बड़ी में तीन, तीन में पुनः तीन तीन, जिनमें दो दरवाजे छह जाली द्वार। तो यहाँ पर जो तैंतीस हाथ की मेहराब है, इन गुर्ज ने दबा ली है। तो यहाँ पर तैंतीस हाथ की जगह चबूतरे के ऊपर और तैंतीस हाथ की जगह धाम रोस पर ये गुर्ज शोभायमान है। आधा गुर्ज चबूतरे पर और आधा गुर्ज धाम रोस पर शोभायमान है। हम इन चबूतरे पर हैं, गुर्ज में जाना है तो हमें एक सीढ़ी नीचे उतर कर जाना है। अब हम गुर्ज के भीतर खुद को महसूस करें और गुर्ज की चारों तरफ की शोभा देखें तो हम ये देखेंगे गुर्ज की ये जो तीन दीवारें बाहर की तरफ आई हैं, उत्तर, दक्षिण और पूरब, यहाँ पर चौखट एक सीढ़ी ऊपर उठाई है, क्योंकि जब चबूतरे से हम आएंगे तो यहाँ पर चौखट एक सीढ़ी ऊपर है। तो पूरब दिशा की और इधर दक्षिण दिशा की भी चौखट एक सीढ़ी ऊपर है। लेकिन भीतरी तरफ हम देखेंगे, यहाँ पर ये दस मंदिर के हांस का दरवाजा और ये साथ लगते हांस के मंदिर का दरवाजा। तो यहाँ पे दरवाजा खुलेगा, हम एक सीढ़ी ऊंची चौखट उल्लंघ कर इन दोनों मंदिरों में जा सकते हैं। तो भीतर की तरफ हम देखेंगे, हमें दो मेहराबें मिलेंगी जिनमें दरवाजे, चार जाली द्वार और ये हमें अक्षी मेहराबें, ऐसी इनकी उल्टी कमाने, हीरा मानिक पुखराज पांच और नीलवी का जो थंब है उसकी कमान नजर हमें आएगी। और अब हम देखते हैं कि चबूतरे पर है तो एक सीढ़ी उतरना है, यहाँ धाम रोस पे है तो एक सीढ़ी ऊंची चौखट को उलंघ के यहाँ जाना है। यहाँ पूरब में है तो हम देखेंगे दरवाजे का एक पल्ला तो चबूतरे पर और एक तले है। ऊपर से जाना है तो एक सीढ़ी नीचे उतर के, धाम रोज से जाएंगे तो एक सीढ़ी चौखट को उलंघ के। इन शोभा को यहाँ से भी देखते हैं। चबूतरे से जाना है तो सीधा एक सीढ़ी उतर के गुर्ज में चले जाएंगे और नीचे से जाना है तो चौखट को उलंघ के। अब यहाँ हम देखेंगे ये दक्षिण तरफ के चबूतरे की शोभा चल रही है। ये देखिए दक्षिण तरफ की, तो हम यहाँ दक्षिण तरफ की शोभा देखें, यहाँ इधर उत्तर दिशा के चबूतरे की उत्तर दिशा की शोभा देखें, समान रूप से शोभायमान है। तो हम यहाँ जब दक्षिण दिशा की शोभा देख रहे हैं तो एक मंदिर के स्थान पर जो जगह चबूतरे की चांदनी चौक से ली गई है, वो एक मंदिर की जो जगह है वहां पर तो कठेड़ा, आगे तीस हाथ की जगह में सीढ़ी धाम रोस पर उतरती हुई और चार हाथ की जगह में पुनः कठेड़ा है। ये शोभा यहाँ देखते हैं। ये देखिए तीस हाथ की जगह में सीढ़ी उतरती हुई धाम रोस पर और चार हाथ की जगह में कठेड़ा। और एक प्यारी सी शोभा और है, पहले हम इस नक्शे से देखते हैं। ये देखिए जो नीलवी की जो मेहराब है, ये जो गुर्ज का पूर्व दरवाजा है उसके ठीक मध्य जाकर लगती हुई। तो ये शोभा हम इन खड़े दृश्य से देखते हैं। सबसे पहले तो गुर्ज की दीवार की शोभा देखते हैं। एक मेहराब, उन मेहराब में तीन मेहराबें, जिनमें ठीक मध्य दरवाजा, दाएं बाएं चाली द्वार। छियासठ हाथ का गुर्ज है तो बाईस बाईस हाथ की मेहराबें, बाईस हाथ का लंबा चौड़ा दरवाजा, ऊपर बाईस हाथ की मेहराब। अब हम देखेंगे अगर ये दरवाजा बंद है, ये शोभा मैं थोड़ा सा ड्रॉ करके दिखाती हूँ। अगर तो ये दरवाजा बंद है तो दरवाजे के जो पल्ले हैं, दरवाजे की जो बेनी है, वो इस तरह से शोभायमान है कि हमें नीलवी का थंब नजर आता है, नीलवी के थंब का अक्ष नजर आता है चौवालीस हाथ का ऊंचा। चौवालीस हाथ का ये जो थंब है उसके सामने अगर ये दोनों पल्ले बंद हो जाते हैं तो हमें चौवालीस हाथ का थंब नजर आता है, थंब का अक्ष नजर आता है। और ये एक सौ चौंतीस हाथ की मेहराब इन थंब पर आती हुई। अगर ये दरवाजा खुल जाता है तो तले का बाईस हाथ का थंब हमें नजर नहीं आ रहा, ऊपर का बाईस हाथ का थंब नजर आएगा और ये नीलवी की मेहराब हमें बनती नजर आएगी। तो ये प्यारी सी शोभा गुर्ज की। नीलवी की जो एक सौ चौंतीस हाथ की मेहराब है वो देखिए, यहाँ पे पुनः देखिए।
अगर ये दरवाजा बंद हो जाए तो ये थंब का अक्ष हमें नीचे तक नजर आएगा। ये देखिए, सौ हाथ की जगह में कठेड़ा, तीस हाथ में एक सीढ़ी नीचे उतरने की जगह, चार हाथ में पुनः कठेड़ा। चबूतरे से जाएंगे तो सीधा एक सीढ़ी उतरकर, धाम रोज से जाएंगे तो एक सीढ़ी ऊंची चौखट को उल्लंघ कर। गुर्ज की सुंदर शोभा, बड़ी मेहराब, उनमें तीन मेहराबें, मध्य दरवाजा, दाएं बाएं जाली द्वार और भीतर दीवार पर मंदिरों की शोभा। हीरा, मानिक, पुखराज, पांच और नीलवी के थंभों का अक्ष, अक्षी थंब, उन पर पुनः तीन तीन मेहराबें, उनमें छह जाली द्वार, दो दरवाजे। यहाँ पर झरोखा नहीं आएगा क्योंकि इन मंदिरों का झरोखा यही चबूतरा हुआ। और इन चबूतरे की दूसरी भूमि में झरोखों की शोभा। अगर हम चबूतरे पर हैं, मंदिर में जाना है तो हमें मंदिरों में एक सीढ़ी उतर कर जाना है, और इन झरोखे पे हैं तो मंदिरों में जाना है तो हमें तीन सीढ़ी उतर के जाना है। गुर्ज की शोभा भी समान रूप से रहेगी। प्रथम भूमिका में हम एक सीढ़ी उतरे थे, यहाँ पर तीन सीढ़ी उतरना है, और छज्जे से जाएंगे तो तीन सीढ़ी चढ़ना है और तीन उतरना है। तो इस प्रकार से सुंदर शोभा खुद को महसूस करें। राज श्यामा जी संग तले किलम, ऊपर थंबों को भराई के चंद्रमा, हीरा, मानिक, पुखराज, पांच और नीलवी के थंबों के सुंदर अक्ष उन चंद्रमा में झिलमिलाते हुए अनेक रंगों से सुसज्जित चंद्रमा, सुंदर सिंहासन, कुर्सियां, एक एक थंब की सुंदर शोभा, थंब से थंब की सुंदर शोभा टकराती हुई, दो दो रंगों की सुंदर मेहराबें, सुंदर कठेड़े और सामने चांदनी चौक में कीड़ा करते पशु पक्षी आपको रिझाते हुए। आइए इन चबूतरे पर बैठे और नूरी शोभा को अपने दिल में उतारे। प्रणाम जी सुंदर साजी।